नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं जी नाम के जातकों के मन के सबसे बड़े डर के बारे में। जन्म कुंडली के द्वादश भाव में छठवें, आठवें और बारहवें स्थान अत्यधिक समस्या देने वाले होते हैं और इनमें डर का निवास स्थान छठवें भाव और आठवें भाव में होता है। छठवें भाव से सामान्य डर ज्ञात होता है और आठवें भाव से अज्ञात और छुपा हुआ डर ज्ञात होता है। छठवें भाव से उत्पन्न डर सीधे सीधे बारहवें भाव को प्रभावित करता है और आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। आठवें भाव से संबंधित डर आपके दूसरे भाव को प्रभावित करते हैं, जिससे आपके आत्मविश्वास में कमी आती है और आप जीवन में तेजी से सफल नहीं हो पाते। अपने डर पर आप विजय प्राप्त करें और इसके कारणों को अच्छी तरीके से समझें, इसलिए आज हम ये वीडियो आपके सामने लेकर आए हैं। आज हम बात कर रहे हैं जी नाम के जातकों के बारे में, जिनके मन के डर के बारे में आज हम पूर्ण विस्तार से आपको बताएंगे। जी नाम के जातकों की कुंभ राशि मानी जाती है और कुंभ राशि राशि चक्र में ग्यारहवें स्थान पर आने वाली राशि है। इस राशि पर शनि ग्रह का आधिपत्य आता है। पंच तत्वों में यह वायु तत्व वाली राशि है। कालपुरुष के शरीर में कुंभ राशि का अधिकार क्षेत्र पिंडलियों पर होता है। इस राशि के तीन दृष्टिकोण है, जिनके स्वामी क्रमशः शनि, बुध और शुक्र ग्रह है, जिसमें शनि ग्रह कड़ी मेहनत, न्यायप्रियता, जुझारूपन, गंभीर विश्लेषण, आलस्य, रोग, रुकावट, आत्मग्लानि के प्रतीक है। बुध ग्रह बुद्धिबल, ज्ञान, शालीनता व सौम्यता का प्रतीक है। शुक्र ग्रह प्रेम, सुंदरता, मन की कोमलता, दया और बड़े दिल का प्रतीक है। कुंभ राशि और मकर राशि में दृष्टिकोण स्वामी एक जैसे हैं, लेकिन ग्रहों का क्रम अलग अलग है और क्रम के हिसाब से बुद्धि भाव में बुध आ जाते हैं, जो कि इनको प्रत्येक क्षेत्र में क्रांतिकारी विचारों वाले बनाते हैं। देशकोण में शनि ग्रह के होने से इनके अंदर निष्पक्ष, न्यायप्रियता और गंभीर विश्लेषण करने की क्षमता होती है और इस गंभीर विश्लेषण को क्रमवार पंचमेश बुध का बुद्धिबल और भाग्येश शुक्र का शुभ प्रभाव मिलता है, जिसके चलते यह किसी भी कार्य को बहुत तेजी से और सरलता से पूरा कर लेते हैं। शनि ग्रह के प्रभाव के चलते इनके अंदर किसी भी चुनौती से लड़ने के लिए जिस जुझारूपन की आवश्यकता होती है, वह इनमें कूट कूट कर भरा होता है। शनि ग्रह के कारण इनके स्वभाव में कुछ आलस्य भी देखा जाता है, लेकिन यह सदैव नहीं रहता। इनकी प्रतिभा और समझदारी तब देखने को मिलते हैं जब इनके सामने कोई बड़ी विपत्ति खड़ी होती है। दृष्टिकोण में बुध ग्रह के होने के कारण और बुध ग्रह का स्वयं पंचम भाव का स्वामी होने के कारण इनके अंदर गजब का बुद्धिबल होता है। किस कार्य को कम से कम समय में कैसे पूर्ण करना है, इनसे अच्छा कोई नहीं जानता। यह लोग बहस और विवादों में अपना समय बर्बाद करने से दूर रहते हैं और बेमतलब में अपने बुद्धिबल का प्रदर्शन नहीं करते। बुध ग्रह के प्रभाव के चलते यह बहुत अच्छे सलाहकार साबित होते हैं। इनकी सलाह पाकर कई लोगों का जीवन संवर जाता है, लेकिन इसके विपरीत यह खुद के लिए कभी कुछ नहीं सोचते।
दृष्टिकोण में शुक्र ग्रह के होने के कारण इनके अंदर दया व प्रेम के लिए एक विशेष सम्मान होता है। यह अपने इस पक्ष को बहुत मजबूती से सबके सामने रखते हैं कि सभी को स्वतंत्रता से अपना जीवन जीने का अधिकार है, इसलिए निर्भीक होकर जियो और दूसरों को भी जीने दो। यह लोग सदैव समाज के लिए कुछ न कुछ करते रहते हैं, जिससे समाज की सोच का दायरा बढ़े। ये लोग कला और संगीत प्रेमी होते हैं। किसी भी चीज को कलात्मक रूप से प्रस्तुत करना इनको बहुत ज्यादा पसंद होता है। इनकी व्यंग्यात्मक टिप्पणियां कला और संगीत के प्रति इनकी रुचि को स्वतः ही प्रकट कर देती है। जी नाम के अनुसार कुंभ राशि का चिन्ह हाथों में पानी से भरा घड़ा उठाए व्यक्ति है। यह चिन्ह सामर्थ्य, ज्ञान, विवेक और जीवन के प्रथम और प्राथमिक रहस्य को प्रकट करने वाली राशि है। हाथों में घड़ा उठाकर रखना सामर्थ्य को प्रकट करता है और इन नाम के जातकों की वचनबद्धता को प्रकट करता है कि यह लोग वचन को कितना महत्व देते होंगे। घड़ा ज्ञान और शक्ति संग्रह की क्षमता और गुप्तता को प्रकट करता है और घड़े में रखा जल जीवन के मुख्य स्रोत और परामर्शक चीजों के प्रति ध्यान आकर्षित करता है। वायु तत्व वाली इस राशि के जातक वायु की तरह ही स्वतंत्र रहना पसंद करते हैं। इनके विचार, कार्य करने का तरीका, कपड़े पहनने का तरीका, अपनी बातें व्यक्त करने का तरीका परंपरागत नहीं होता। इनकी हर चीज थोड़ी हटकर होती है, चाहे वह कुछ भी हो। यह क्रांतिकारी विचारधारा वाले जातक दूसरों के कार्यों को देखकर उन्हें दोहराने में यकीन नहीं करते, बल्कि एक नई सोच और विचारधारा देकर समाज को नई दिशा देने के पक्ष में होते हैं, जिससे बड़े और सकारात्मक परिवर्तन समाज में आए या समाज के लिए सदैव कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उन लोगों के साथ भीड़ का हिस्सा बनना इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। कभी-कभी इन नाम के जातकों के ऊपर आलसी और अकेले रहने का आरोप लगाया जाता है, पर यह आरोप बहुत जल्दबाजी में लगाए जाते हैं, जो कि पूरी तरह से निराधार है। जिस प्रकार पंच तत्वों में प्रत्येक तत्व का अपना गुण और अवगुण होता है, वैसे ही वायु तत्व की प्रधानता के कारण इन नाम के जातक जो मन की गति पर चलते हैं, विचार मंथन अधिक करते हैं, जिसमें ये अपने और समाज के उत्थान के विषय में अधिक सोचते हैं, जिसके चलते यह लोग कभी-कभी अधिक समय ले लेते हैं और लोग इनके ऊपर आलसी और अकेले रहने का आरोप लगाने लगते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एकांत इनके बौद्धिक विकास और वैचारिक दोषों को दूर करने का एक तरीका मात्र है। जिस प्रकार एक वैज्ञानिक अपनी प्रयोगशाला में एकांत में रहकर सारे शोध करता है, वैसे ही ये लोग भी एकांत में रहकर वैचारिक मंथन कर आगे बढ़ते हैं। इनके दोस्त व जीवन साथी कई बार इनको सनकी और अस्थिर भी मान बैठते हैं, लेकिन इनके लिए यह कहना भी बिल्कुल गलत होगा। जिस प्रकार प्रयोगशाला में बैठा वैज्ञानिक जैसे जैसे नए नए वैज्ञानिक आविष्कार कर आगे बढ़ता रहता है, वैसे ही यह लोग भी जीवन के संबंध में रोज मंथन कर नई सीखी हुई चीज को प्रकट करते हैं, जिससे इनके साथ रहने वाला व्यक्ति इनके वैचारिक पदोन्नति को समझ ही नहीं पाता और इनको सनकी या पागल कहकर संबोधित करता है।
सरल शब्दों में समझा जाए तो इन नाम वाले जातक बहुत बुद्धिमान होते हैं, लेकिन वह यह किसी पर प्रकट नहीं करते। वह कई बार तर्क देकर आपको भ्रमित करने से बचते हैं, क्योंकि वह यह जानते हैं कि आप नहीं समझ पाएंगे और इनके बताए तर्क को गलत समझेंगे। समझा जाए तो न ही यह सकारात्मक होते हैं, न ही नकारात्मक होते हैं। यह इन दोनों के बीच में बैठकर दोनों तथ्यों का गंभीर विश्लेषण करते रहते हैं, जिससे इनका बौद्धिक और आध्यात्मिक विकास निरंतर होता रहता है। इस बीच यदि आप कभी भी इनको बातों के मायाजाल में, शब्दों में फंसाने का प्रयास करते हैं या फिर इनकी बड़ाई या चाटुकारिता करने का प्रयास करते हैं तो आप बिल्कुल असफल रहने वाले होते हैं, क्योंकि यह आपसे ज़्यादा गंभीर और शब्दों के रहस्यों को आपसे ज़्यादा समझते हैं। इसलिए इनके सामने अपना परंपरागत मायाजाल बुनने का प्रयास कभी ना करें। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि पंच तत्वों में इनके अंदर वायु तत्व की प्रधानता होती है, जिसके चलते यह सदैव स्वतंत्र रहना पसंद करते हैं और मुक्त रूप से अपने जीवन से संबंधित सभी पक्षों पर शोध और उन पर परीक्षण करना चाहते हैं, जिससे यह आंतरिक और आत्मिक रूप से पूर्ण विकसित हो पाए। स्वतंत्र रहने की प्रवृत्ति और इच्छा ही इनके मन के सबसे बड़े डर को जन्म देती है और वह डर होता है बंधन। यह लोग अपने जीवन में हर उस कार्य को से डरते हैं जिससे बंधन होता है। बंधन चाहे किसी भी प्रकार का हो, वचन से संबंधित, जीवन साथी से संबंधित, प्रेम से संबंधित या फिर नौकरी से संबंधित बंधन ही क्यों ना हो, यह लोग बिल्कुल पसंद नहीं करते और मन ही मन इसे भय का रूप दे देते हैं, जो कि इनके सभी प्रकार के विकास में बहुत बड़ा बाधक सिद्ध होता है। मित्रों, जीवन स्वयं एक अनुबंध है और हमें इस अनुबंध को स्वीकार करना ही पड़ेगा। वायु यदि पंच तत्वों के साथ न बंधे तो इस प्रकृति और आपका निर्माण ही संभव ना हो। नवग्रह की गति नहीं होती, इस सृष्टि का विकास नहीं होता। जीवन में बंधन को संकल्प मानकर काम करेंगे तो जीवन सुखद रहेगा और यदि बंधन को एक भार मानकर चलेंगे तो यह जीवन आपके लिए और आपके आसपास रहने वाले सभी लोगों के लिए नीरस हो जाएगा और सभी की दिलचस्पी भी आपसे खत्म हो जाएगी। इसलिए बंधन से भागे न, बल्कि सृष्टि के इस नियम को स्वीकार करें और बंधन को अपनी शक्ति बनाकर अपने मन के इस डर से सदा के लिए मुक्ति पाएं। परमेश्वर आपके अंदर के सभी विकारों का नाश करें। आप अपने सभी प्रकार के डरों पर विजय प्राप्त करें। इसी मनसा के साथ नमस्कार दोस्तों।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।